नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं आप लोगों के साथ देखने वाला हूं और जिस वीडियो पर मैं रिएक्ट करने जा रहा हूं, उस वीडियो का टाइटल है कि Prime Minister of India for a Day, Pakistani public reaction. तो मुझे लग रहा है कि टाइटल से तो ये लग रहा है कि ये पाकिस्तान की जनता से पूछने वाले हैं कि अगर आप भारत के प्रधानमंत्री एक दिन के लिए बन गए तो क्या करने वाले हैं। तो मुझे लगता है कि बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है और बहुत इंटरेस्टिंग जवाब आने वाले हैं पाकिस्तानी जनता की तरफ से। तो चलिए देखते हैं ज़रा।
अच्छा, मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि अगर आपको एक दिन के लिए इंडिया की लेडी प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए, लाइक आपको मोदी जी की जगह पर रख दिया जाए, तो आप क्या कर सकती हैं इंडिया के लिए?
पाकिस्तान और इंडिया जो कि जहां हम रहते हैं, जो हमारा मुल्क है, उसकी सुलह करवानी चाहिए। जो इतने वहाँ जुल्म होते हैं, मेरे ख़ुद के बहुत सारे रिलेटिव्स हैं जो वहाँ रहते हैं, जो बताते रहते हैं कि इतने जुल्म हम पे, ये सारी चीज़ें होती हैं, तो वो सारी चीज़ें ख़त्म हों ताकि हम भी वहाँ जा सकें, वो लोग यहाँ आ सकें, ये सारे रास्ते बहाल हों, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। अब वहाँ की मोदी जो है वो सारी पैसे अपने जेब में रखता है, हमारे इमरान खान साहब भी रखते हैं बट इतना नहीं रखते, वो हमें भी देते हैं, ऐसा नहीं कि हमारे लिए कुछ नहीं करते, बट वहाँ पर दिखता नहीं है कुछ होता हुआ, कुछ इम्प्रूवमेंट होती हुई नज़र नहीं आती, तो वो इम्प्रूवमेंट होनी बहुत ज़रूरी है। गुर्बत बहुत है वहाँ पर बेसिकली।
सही हो गया। अगर
यार मोहतरमा, मैं आपको एक सलाह दूंगा कि आप इंडिया आइए, मैं आपके लिए इंतज़ाम करवाता हूँ वीज़ा का। अगर आप मेरा ये वीडियो देख रही हैं तो, और मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और मैं आपके इंतज़ाम कराता हूँ भारत आने का। आपको जो दिखता है ना कि यहाँ पे पैसे जेब में रखे जा रहे हैं, आ, मोदी जी पैसे अपनी जेब में रख ले रहे हैं, यहाँ पर गुर्बत यानी कि जो गरीबी है वो बहुत ज़्यादा है, तो मैडम आपको अंदाज़ा नहीं है, फिर आपने इंडिया देखा ही नहीं है और इंडिया के बारे में आप जानती नहीं है, या फिर आप जानबूझकर झूठ बोल रही हैं। आज के दौर में कोई भी चीज़ छुप नहीं सकती। अगर आपको लगता है कि भारत में गुर्बत बहुत ज़्यादा है तो आप यूट्यूब पर वीडियोस देखिए, आप खबरों को सर्च कीजिए कि कितनी गरीबी है। और आप गरीबी की बात करती हैं, आपको पता है पाकिस्तान और भारत में गरीबी का क्या फ़र्क है? जबकि पाकिस्तान की जो आवाम है वो हमारे मुकाबले बहुत कम है। हम 140 करोड़ हैं, आप 22 करोड़ हो। उसके बाद भी जो आपका जो रेशियो है ना गरीबी का, ये मेरा डेटा नहीं है, ये आपके पाकिस्तानी अखबारों ने डेटा दिया है, वो वर्ल्ड बैंक का डेटा है। वो डेटा कहता है कि 32 से 35 फीसदी के बीच जो है आपका गरीब लोग हैं आपके। अब आप समझ रही हैं कि 22 करोड़ आवाम में से 32 से 35 फीसदी लोग जो हैं वो गरीब हैं। और अगले साल का जो डेटा है वो तो शायद 39% के आसपास है, जो 21-22 का डेटा है।
तो जरा फर्क कीजिए। और भारत के लिए जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है उसका भी मैं स्क्रीनशॉट आपको दिखा देता हूं, और चाहे तो दोनों के लिंक मैंने नीचे दिए हुए हैं, जाके आप पढ़ लो। और जो भी पाकिस्तानी इस वीडियो को देख रहा है, अगर उसे लगता है कि पाकिस्तान में गुर्बत ज़्यादा है और सॉरी पाकिस्तान में गुर्बत कम है और भारत में बहुत ज़्यादा गुर्बत है, भारत में बहुत ज़्यादा लोग गरीब हैं, तो प्लीज़ ये दो लिंक दिए हैं, ये आपके ही अखबार के हैं और एक हमारे अखबार का है जो भारत के बारे में डेटा है, तो आप उसे जाकर देखें। और दोनों शायद वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट्स हैं। हमारे यहाँ जो गरीबी है ना वो सेवन टू टेन परसेंट है, और वो भी कोरोना की वजह से आ गई है, नहीं तो उसके पहले ये भी बहुत कम थी। और हम लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कहती है, आप जाके पढ़ लो। तो आप समझ रहे हो कि कहां आपके 22 करोड़ में से 32 से 35 फीसदी, कहीं शायद 39 परसेंट भी है, तो इतने लोग गरीब हैं, मतलब ईयर टू ईयर, और हमारे यहां 7 से 10 परसेंट। आपको अंदाजा है कि 7 से 10 परसेंट का रेशियो और 32 से 35 फीसदी का रेशियो क्या होता है? तो आप लोगों को शर्म आनी चाहिए, जब भी ये बात आप लोग कहते हो ना, आप लोगों को शर्मिंदा होना पड़ेगा कि भारत में गरीबी ज्यादा है और आप आपके यहां कम है। हमारे यहां गरीबी बहुत कम हो चुकी है, बहुत कम, और गरीबों के लिए कोई भूखा नहीं मरता यहां पे, कोई भूखा नहीं मरता यहां पे। आपके यहां रोटी के लाले पड़े हुए हैं, आपके यहाँ मीडिया में हाय तौबा मची हुई है कि भाई इतनी ज़्यादा महंगाई हो गई है, गुर्बत इतनी ज़्यादा बढ़ रही है। रिपोर्ट कहती है भाई, आप इस रिपोर्ट को झुठला दो, है हिम्मत, झुठलाओ इस फैक्ट को काट दो। झूठ बोलने में तो आप लोगों का भाई सानी नहीं है, और इसीलिए आप लोगों का मजाक बनता है हर जगह, हर जगह झूठ का लेके पहुंच जाओगे। यूएन में फिलिस्तीन की लड़की का फोटो दिखा के कहते हो कि जी ये तो कश्मीर में हो रहा है। झूठ तो रग रग में आपके है, नीचे से लेकर ऊपर तक। अब बताओ, उतनी बड़ी डिप्लोमेट थी वो, और वो जाके यूएन में कर रही है फिलिस्तीन की फोटो दिखा के कि भाई ये कश्मीर की लड़की और कश्मीर में हो रहा है। शर्म आती है आप लोगों को, क्योंकि प्रोपेगेंडा करते हो आप लोग। और ये गरीबी वाला प्रोपेगेंडा यही है। अब अब मैं इस पर अलग से किसी दिन वीडियो बनाता हूँ गरीबी वाला, जैसे टॉयलेट वाला बनाया था ना, पाकिस्तान में सबको लगता है कि भारत में टॉयलेट नहीं है, टॉयलेट नहीं है, टॉयलेट नहीं है। उस वीडियो के बाद ना जबान बंद हो गई है, कमेंट आने बंद हो गए मेरे पास, सैकड़ों की संख्या में कमेंट आते थे। वो वीडियो भी आप लोग देख लेना। और गरीबी पर भी अब वीडियो बनाऊंगा मैं, रुक जाओ, रिसर्च करने दो अब मुझे।
मैं देखूं तो Modi ji most admired prime ministers में से आते हैं, आठवें नंबर पर आते हैं उसकी लिस्ट में, जिस लिस्ट में इमरान खान है भी नहीं। तो इस पर क्या कहोगे आप, किस तरह वो इतने?
उनको भी नहीं होना चाहिए।
हाँ जी,
<laughs> उनको भी नहीं होना चाहिए।
<laughs> ये भी ठीक है। अच्छा, तो इन...
जो हमारा प्राइम मिनिस्टर नहीं है तो वो क्यों हो फिर?
सही हो गया, पर वो पसंद किए गए हैं पूरी दुनिया में, वर्ल्ड वाइड।
पता नहीं, वहाँ के लोग तो उसको पसंद नहीं करते, अब वर्ल्ड वाइड क्यों लोग पसंद करते हैं, I don't know.
सही हो गया। तो इंडियन अवाम के
कौन पसंद नहीं करता भाई? वो सेलेक्टेड पीएम नहीं है, इलेक्टेड पीएम है। यहाँ की जनता ने वोट करके उन्हें पीएम के तौर पर चुना है। और जो जिसको सबसे ज्यादा वोट पड़ते हैं, जिसकी जो पार्टी जीतती है, जिसके पास सबसे ज्यादा सांसद होते हैं, उसी पार्टी का पीएम बनता है। और पीएम मोदी का चेहरा आगे रखकर बीजेपी ने चुनाव लड़ा था। यहाँ के लोगों ने चुना है उन्हें पीएम।
और आप कहते हैं कि पसंद नहीं करते। <laughs> आप बताएँगे हमें भारत में कि भारत, अरे भाई जब भारत में पसंद नहीं करते तो उन्हें पीएम क्यों बनाया, उन्हें क्यों जिताया? बेवकूफी झलकती है आप लोगों की बातों से यार। शर्म कर लो कुछ यार, शर्म कर लो। ऐसी बातें कहने से पहले आप लोग सोचते नहीं हो कि ये वीडियो भारत में भी देखा जाएगा, फिर आपका मजाक उड़ाया जाएगा, फिर आप वायरल हो जाओगे कि देखो ये पाकिस्तान की लड़की है, इसको कुछ पता ही नहीं है, झूठ बोलने में एक्सपर्ट है।
लिए आप क्या करना चाहोगी?
इंडियन अवाम के लिए वहाँ की गुर्बत ख़त्म करनी चाहिए सबसे पहले तो, जो कि वहाँ बहुत बहुत ज़्यादा गुर्बत है। ऑनेस्टली मेरे ख़ुद के रिलेटिव नाना वगैरह मेरे वहाँ रहते हैं, वो यही बताते हैं यहाँ बहुत गरीबी है। कंपेयर करें हम पाकिस्तानी मनी से तो बहुत करेंसी अलग है, सब कुछ है, डिफरेंस है बहुत ज़्यादा, तो वो ख़त्म करनी चाहिए। पहले उनको फैसिलिटेट करना चाहिए बहुत ज़्यादा। कोविड के दौरान आपने देखा होगा पाकिस्तान में भी उतना कोविड
करेंसी पता है क्या हालत है आपकी करेंसी की? एक सौ अस्सी रुपए के करीब पहुंच गई है एक डॉलर आपकी पाकिस्तानी करेंसी, और हमारी बहत्तर तिहत्तर रुपए के पास है। शर्म नहीं आती आपको ये बात कहते हुए? शर्म नहीं आती आपको? अगर आप ये मोहतरमा वीडियो देख रही हैं तो आपको शर्मिंदा होना चाहिए, शर्मिंदा हो जाइए, इतनी सफाई से झूठ बोल रही हैं। और आगे से कभी इंटरव्यू देना तो ध्यान दीजिएगा, भारत में भी लोग देखेंगे आपको और आपका इसी तरह से मजाक उड़ाया जाएगा अगर आपने झूठ बोला, प्रोपेगेंडा फैलाया तो। <laughs>
था, वहाँ पर भी था, बट कितना उन लोग कितने मर रहे थे, रोडों पे मर रहे थे, मतलब कि ऐसे ही था। मतलब जो उनकी वो जो शमशान शमशान घाट जो होते हैं वहाँ पर जगह नहीं थी उनकी यहाँ, ठीक है। हमारे यहाँ भी ऐसी हुआ, ऐसा नहीं कि हर मुल्क में, पूरे मुल्क में सब जगह ऐसे ही हो रहा था, बट ऐसा नहीं कि रोडों पे मर रहे हैं। वो चीज़ें थोड़ी सी ख़त्म करनी चाहिए, इनको इतना अवेयरनेस देनी चाहिए।
सही हो गया मैम।
कसम से एक मिनट मेरी बात सुने। प्राइम
आपके यहाँ के लोग हमारे यहाँ इलाज कराने आते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि लोग मरे नहीं हैं, आपके यहाँ भी लोग मरे हैं पच्चीस तीस हज़ार, समझे? और कितनों को दबा दिया गया, बताया ही नहीं गया, वो अलग बात है। हमारे यहाँ भी लोग मरे हैं, इससे इनकार नहीं है। और जब पैंडेमिक आता है ना, पैंडेमिक, तो अमेरिका जैसा देश जिसकी आबादी कुल तैंतीस चौंतीस करोड़ है और हमारी एक सौ चालीस करोड़ है, वहाँ पर भी हमसे ज़्यादा लोग मरे हैं। जाके चेक कर लो डेटा, इंटरनेट का ज़माना है, अब पता नहीं आपके यहाँ इंटरनेट स्लो चलता है कि तेज़ चलता है, पता नहीं, चेक कर लो, तब आपको अंदाज़ा आएगा कि भारत से छोटे छोटे देश, कई देश हैं, इन भारत से ज़्यादा लोगों की मौत हुई है और वो भारत से ज़्यादा विकसित हैं, उनके पास इंफ्रा ज़्यादा अच्छा है, और बात करते हो आप। <laughs>
मिनिस्टर इमरान खान को देख लें, इसने क्या कर लिया। हमें इंडिया का बना दें, हमें इंडिया का छोड़ें, हमें इधर का बना दें, हम अपने पाकिस्तान का कुछ कर लें।
चलें पाकिस्तान के लिए क्या कर लेंगे आप कुछ?
कम से कम ये जो बेरोज़गार लोग हैं, ये जो यार सीरियसली ये जो बाहर मांग रहे होते हैं, इनको तो हुकूमत नहीं देखती।
ठीक है अवाम के पास पैसा है, हमें नज़र आता है सबके पास है, लेकिन जो बेरोज़गार हैं कम से कम उनका तो कोई आ, वो हमने कल अभी सीन देखा था I think कोई बा, बाप था उनका बच्चे छोटे छोटे थे और रोज़गार की वजह से वो उसने खुदकुशी कर ली है। अब आप बताएँ कि हुकूमत कहाँ इमरान खान कहेंगे अवाम ने सारों ने इनको ही वोट दिए हैं। किधर है इमरान खान फिर कहाँ है? इमरान खान अयाशी कर रहा है।
सही हो गया।
इमरान खान को कहें ये जो तुम अयाशी कर रहे हो ना ये हमारा ही पैसा तुम्हारे तक जा रहा है जो रियलिटी। और अवाम को इस हद तक तुम जलील करोगे ना तो तुम भी जलील होगे। अवाम जितना रो रही है ना आप यकीन करें हम छोटे छोटे बच्चों को देखते हैं।
ऐसे ही है।
हमारे घर भी हैं ठीक है आते हैं घूमते हैं लेकिन क्या करें अब ये भी तो ज़िंदगी है घूमने भी ना निकलें।
ऐसे ही है।
अवाम ये इमरान खान ये आईफोन का उसने बताया कि आईफोन पे भी टैक्स जिनके पास आईफोन है उनके पास भी टैक्स होना चाहिए। क्यों जी? ठीक है ठीक है मुझे पता है कि वो एक महँगी चीज़ है लेकिन अगर आईफोन किसी ने लिया हुआ है तो वो अपनी ज़रूरत से लिया हुआ है।
ये कोई लॉजिक नहीं है।
मुझे लगता है कि वो उन्होंने अपने काम के लिहाज से लिया हुआ है। आईफोन एक इंसान की ज़रूरत है सब ज़रूरी नहीं है सबके पास है लेकिन जिसके पास है उसने अपनी ज़रूरत के लिए।
ऐसे ही है।
तो इमरान खान से हाथ जोड़ के अपील है कि हमारी आवाम को बख्श दें आपकी मेहरबानी है।
हमें घबराने दें।
<laughs> हाँ हमें घबरा ये जो हम घबरा रहे हैं ना हमारी जान छोड़ दे।
सही हो गया। तो पर अगर आपको मोदी जी की जगह पर बिठा दिया जाए क्योंकि इंडिया की तो अवाम भी थोड़ी डिसिप्लिन है तो फिर आप क्या कर सकती हैं?
फिर क्या कर सकते हैं? कोई नहीं मोदी जी की तरह एंजॉय करेंगे जैसे वो कर रहे हैं हम भी।
नहीं उन्होंने तो काफ़ी तरक्की कराई है इंडिया में।
यार देखो हर उनकी तरक्की के बारे में क्या कह इंडिया के बारे में हम क्या कह सकते हैं? इंडिया ठीक है अपनी जगह है हम लोग पाकिस्तानी हम इंडिया का हम सपोर्ट ही नहीं करते हैं तो हम उसके लिए कुछ कहेंगे ही नहीं। हम अपनी कंट्री को सपोर्ट करते हैं हम उसके लिए बोलेंगे। इंडिया जो भी है उनकी वो हमसे बल्कि ज़्यादा अच्छे हैं।
ऐसे ही है।
हम उनके तौर तरीके हमसे ज़्यादा अच्छे हैं चाहे वो जो भी हैं।
बहुत अच्छी है।
लेकिन ये है कि अब उनका अपना एक है हमें उनके बारे में इतनी नॉलेज है नहीं तो हम इसलिए अपने बारे में बताएँगे कि हाँ उनके उधर बना दें तो हम खुद भी अयाशी करेंगे हम चाहते हैं कि हम अयाशी करें।
सही है।
हाँ लेकिन ये है कि अगर इंडिया की जगह हमें पाकिस्तान में ले आए ना तो हम अपनी आवाम को ठीक करेंगे। ये जो लोग रुल रहे हैं बेरोज़गार है ना उनकी हेल्प करेंगे।
सही हो कोई मैसेज देना चाहेंगे?
ठीक है और क्या? मैसेज इमरान खान को दे तो दिया कि अल्लाह का वास्ता है हमारी जान छोड़ दे।
हमें घबराने दे।
हाँ हमें घबराने दे। ਹੁਣ ਤੇ ਸਾਡਾ ਬਣਦਾ ਹੈ ਘਬਰਾਣਾ ਹੁਣ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਘਬਰਾਣ ਦੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ।
ब्रदर मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि अगर आपको एक दिन के लिए इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए तो आप क्या करेंगे?
इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बना देते हैं तो उसकी सबसे पहले तो एडमिनिस्ट्रेशन को बेहतर किया जाएगा। जैसे इवन पाकिस्तान में वहाँ पे हालात तो ऑलमोस्ट एक जैसे हैं। करप्शन को ख़त्म किया जाएगा, ठीक है। और इससे भी बड़ी चीज़, वहाँ चूँकि इंडिया एक वन बिलियन से ज़्यादा आबादी का मुल्क है और वहाँ पे डिफरेंट रिलीजन रिलीजन्स के लोग रहते हैं तो सब रिलीजन्स के लोगों को, चाहे वो हिंदू है, मुस्लिम, क्रिश्चियन या वट जिसमें उनको कंप्लीट आज़ादी होगी अपने जो रिलीजन है उसे प्रैक्टिस करने की। और एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी हो।
भाई साहब, यहाँ पर ना कंप्लीट आज़ादी है, आपकी तरह नहीं है।
आप क्या बात करते हो यार, झूठे लोग हो आप। आप मुझे बता दोगे क्या आपके संविधान में यह बात लिखी है कि एक हिंदू भी पीएम बन सकता है वहां का? चैलेंज है, ओपन चैलेंज हर पाकिस्तानी को। ये कोई मुझे साबित करके दिखा दे कि वहां का जो हिंदू है या वहां का जो सिख है वो, या जो वहां का क्रिश्चियन है वो पाकिस्तान का पीएम बन सकता है, वो पाकिस्तान का राष्ट्रपति बन सकता है। चैलेंज है ये, कोई साबित करके दिखा दे, गुलामी लिख दूंगा मैं उसकी। और हमारे यहां वापस आइए, हमारे यहां संविधान में लिखा है कि हर कोई बराबर है, किसी भी धर्म का हो। इससे बड़ी बराबरी का ना मौका नहीं दे सकता कोई, और वो आप नहीं दे रहे हो और आप बात कर रहे हो झूठे मक्कार कहीं के बात करते हो। अकलियत को आप दे रहे हो क्या? वहां पे हिंदुओं के साथ क्या हो रहा है, वहां पे अहमदियों के साथ क्या हो रहा है, वहां पे शियाओं के साथ क्या हो रहा है, ये हमें दिखता नहीं क्या हमें यहाँ पे बात करते हो आप? वर्स्ट केस है आपके यहां। वो श्रीलंका के आदमी को मार दिया, रिलीजियस आजादी है, बहुत है ना। <laughs> शर्म कर लो यार तुम लोग, कैमरे पे आके झूठ बोलते हो यार, ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के लोग देख रहे हैं, पूरी दुनिया देखती है और इसीलिए तुम लोगों की छवि खराब है, तुम्हारे देश की छवि खराब हो रही है तुम्हारे जैसे लोगों से, क्योंकि सच नहीं बोलते हो तुम लोग।
होगी तो मुल्क तरक्की करेगा।
अच्छा, तो आपको नहीं लगता कि इंडिया में हालात पाकिस्तान की निस्बत काफ़ी बेहतर हैं?
देखें, बेहतर तो सिर्फ वो इवन के जैसे अभी आजकल चल रहा है वो आ, जो स्टॉन्च यानी कि बहुत कट्टर जो हिंदू है, बेसिकली बीजेपी एक पॉलिटिकल इनकी जमात है, वो बहुत स्टॉन्च है इस मामले में। तो इवन क्रिश्चियंस भी मुस्लिम्स भी वो सफ़र कर रहे हैं, इंग्लिश वाला सफ़र। तो ये ज़रूरी है कि या तो पॉलिटिकल पर जैसे वो कांग्रेस थी, कांग्रेस जो है वो बहुत बेहतर है उस हवाले
आपने आके देखा है कि सफ़र कर रहे हैं ना यहाँ पे? आपने आके देखा है या रिपोर्ट्स ऐसी आई हैं? दिखा दो कोई इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट्स। सफ़र कर रहे हैं 140 करोड़ में, है ना, है ना? <laughs> पूरी दुनिया को पता है कि माइनॉरिटी कहां पे सफ़र करती है, वो पाकिस्तान। सिंध में हिंदू लड़कियों को उठा लिया जाता है, आपके ह्यूमन राइट्स कमीशन की रिपोर्ट है, हर साल 1000 से जायद हिंदू लड़कियों को उठा लिया जाता है, नाबालिग होती हैं, जबरन उनकी बुढ़े मौलवियों से शादी कराई जाती है, बुढ़े मुसलमानों से शादी कराई जाती है, जबरन शादी कराई जाती है, उनको इस्लाम कबूल करवाया जाता है। आपके ह्यूमन कमीशन की रिपोर्ट है, हमारे नहीं, या किसी भारतीय पेपर ने नहीं कहा। शर्म तो आएगी नहीं लेकिन आपको, झूठ बोलते हो।
से कि जब कांग्रेस की जब भी वहाँ पे गवर्नमेंट रही है तब जो है मुस्लिम्स, क्रिश्चियंस जो हैं और इवन हिंदूज़ भी, हिंदूज़ में जो उनकी जो लोअर कास्ट होती है वो भी बहुत जो है पीसफुली रह रहे थे। जब से बीजेपी की गवर्नमेंट आई उस वक्त से आपने खुद देख लिया होगा कि जो हालात हैं, जुल्म हो रहे हैं। इवन फिर उसके बाद कश्मीर की तरफ आ जाए तो कश्मीर में भी जो है As compare to previous government of Congress इसमें ज़्यादा जो है वो मुख्तलिफ़ रिलीजन्स पे जुल्म इवन इन हिंदुओं में भी जो लोअर कास्ट है उससे भी बहुत जुल्म हो रहे हैं। तो जिसका जो भी रिलीजन है उसको प्रैक्टिस करने की आज़ादी होनी चाहिए पीसफुली रहना चाहिए लड़ाई झगड़े का नुकसान सबको होता है किसी एक पार्टी को नहीं होता।
Thank you so much brother any message
इस आदमी को पहचान लो भाइयों, और खासकर मैं पाकिस्तान के लोगों से कह रहा हूँ कि जब भी आप कुछ बोलने आए, सेंसिबल बात करें, फैक्ट्स पे बात करें, सुनी सुनाई बातों पे बात मत करें। और ये भाई साहब व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाले लग रहे हैं, सुनी सुनाई बातों पे बात कर रहे हैं, इनको कुछ भी नहीं पता, अपने यहाँ की चीज़ें पता ही नहीं है, दूसरों के यहाँ की चीज़ें पता है इनको। ऐसी ही हवा हवाई बातें होती हैं। और इसीलिए भाई लोगों, आपके पासपोर्ट की हालत इतनी बुरी है। आप समझिए, आप जितना झूठ बोलेंगे, ये जितनी चीज़ें हो रही हैं ना, ये सब दुनिया देख रही है। आप समझ रहे हैं, ये नहीं है कि आप वहाँ पे मार्केट में लिबर्टी मार्केट है शायद, आप वहाँ कह के और बच गए, नहीं, ये दुनिया के कोने कोने तक पहुँच रही है, भारत के कोने कोने तक पहुँच रही है। यहाँ से लोग इसको सही जगहों पर पहुँचाते हैं कि देखो ये कितना झूठा आदमी है, पाकिस्तान के लोग कितने झूठे हैं। तो होता क्या है कि आपकी रैंकिंग इसी से ख़राब हो रही है ऐसे लोगों की वजह से। तो ऐसे लोगों को मत आप भाव दें।
for the people across the border?
आ, हम लोग पीसफुल नेशन हैं हम लोग प्यार करते हैं आपसे और I know जो वहाँ की जो कॉमन जो पीपल हैं वहाँ की नेशन वो भी हमसे प्यार करती है वो यहाँ आना चाहती है हम भी वहाँ पर जाकर जो है वो देखना चाहते हैं वो बहुत खूबसूरत मुल्क है।
हम बिल्कुल नहीं आना चाहते भाई साहब वहाँ पे, नहीं आएंगे। क्या ज़रूरत है? ज़रूरत क्या है? ज़रूरत ही नहीं कोई।
जिस तरह पाकिस्तान है तो लड़ाई का कोई फ़ायदा नहीं है लड़ना नहीं चाहिए हमें पीसफुल रहना चाहिए। यही मैसेज जो है वहाँ की गवर्नमेंट के लिए भी है कि खुदा का वास्ता है कि ये जुल्म बंद करें ठीक है। जब जुल्म बंद होगा तो फिर आगे हम पीसफुली बैठ के टॉक से बातें करके लड़ाई का फ़ायदा कोई नहीं है ठीक है। हम बा, बात करेंगे तो बात करने से हल निकल आते हैं ठीक है। तो ये मेरा मैसेज है पीसफुली रहना चाहिए सबको ठीक है। We love their people and I know they they love us as well.
सबसे पहले तो मैं ये आपको बताना चाहूँगा कि <clears throat> मैं इंटरनेशनल फोरम्स पे जैसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं सार्क वगैरह उनमें मैं कोशिश करूँगा कि हमारे जितने भी नेबर्स होंगे इंडिया के नेबर्स क्योंकि मोस्टली इंडिया अपने नेबर्स के साथ कॉन्फ्लिक्ट में रहता है बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट्स में। तो स्पेशली पाकिस्तान कश्मीर इशू पे और बाकी चाइना और नेपाल भूटान वगैरह इन सब के साथ अच्छे रिलेशन होंगे ताकि साउथ एशिया में एक अच्छी तरक्की हो।
सही हो गया तो फॉर जस्ट फॉर इंडिया आप क्या करना चाहेंगे? इंडिया की आवाम के लिए लोगों के लिए क्या करोगे?
इंडिया की अवाम के लिए I think वो बेहतर हैं वो वो लोग ही जानते हैं। तो मेरे ख्याल में उनकी पॉलिसीज़ सही हैं इंडिया के लिहाज से मोदी साहब की पॉलिसी सही हैं। स्पेशली हिंदुत्व पॉलिसीज़ हैं उनकी जो हिंदू हिंदू मज़हब को टारगेट करते हैं वो उनको ये नहीं करना चाहिए। तो मैं ये कहूँगा कि सारी मजहबी अकलियतें जितनी हैं हिंदू मुसलमान या क्रिश्चियन जो भी उन सबको उनके सही तरह हकूक़ दिए जाएँ।
सही हो गया तो आपको लगता है कि
ये कौन बात कर रहा है? ये पाकिस्तानी कह रहा है भारत को कि भाई अल्पसंख्यकों को अधिकार नहीं मिल रहे हैं। एक पाकिस्तानी कह रहा है भाई, इससे बड़ी कॉमेडी कोई नहीं हो सकती।
ये उस देश का आदमी कह रहा है जिस देश में उसका संविधान किसी गैर मुस्लिम को आगे बढ़ने का मौका नहीं देता। ये उस देश का आदमी कह रहा है जहाँ पर हिंदुओं की जनसंख्या लगातार कम होती जा रही है। ये उस देश का आदमी कह रहा है जहाँ पर शियाओं के खिलाफ गद्दार शिया और उनको जान से मारने की धमकी देने वाले लोग हैं। और ये उस देश का आदमी कह रहा है जिस जिस देश ने चार बार हम पर हमला किया है, ये उस देश का आदमी कह रहा है। इसीलिए आप लोगों की ऐसी हालत है बॉस। सुधरो सुधरो भाई, सुधरो सुधरो।
मोदी जी नहीं दे रहे जो आप दे देंगे।
नहीं मुझे लगता है कि हकूक़ तो ज़ाहिर है मिल रहे हैं, लेकिन जिस तरह हम देखते हैं उनके काफ़ी सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स चल रही हैं कश्मीर में मुसलमानों की, उसके अलावा नागालैंड में, मणिपुर, त्रिपुरा, इस तरह की स्टेट्स में, तो मुझे ये लगता है कि बेहतर हो सकता है इसमें काम।
सही हो गया। कोई मैसेज देना
भाई इस आदमी की मेरे से बात करा दो यार। अगर ये एक पैमाना है तो भाई बलूचिस्तान में क्या चल रहा है, सिंध सिंध में क्या चल रहा है, फाटा में क्या चल रहा है, टीटीपी कौन है, टीएलपी वाले कौन हैं, मूवमेंट्स तो वहां भी बहुत सारी चल रही हैं, बीएलए वाले कौन हैं, कौन है भाई, मूवमेंट्स वहां नहीं चल रही हैं। तो अगर मूवमेंट से तय करना है तो भाई पाकिस्तान में तो फिर जुल्म पे जुल्म हुए जा रहा है यार, जुल्म पे जुल्म है कि नहीं?
चाहोगे for the people across the border?
उनको मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि अपने लीडर्स जो हैं अपना उनको इसी तरह मतलब जब इलेक्शंस होते हैं तो उन्हीं लीडर्स को आपको चुनना चाहिए जो तमाम जो आपके हैं माइनॉरिटीज़ होती हैं मुल्क में, तो उनका जहन में रखना चाहिए। और मेरे ख्याल से तो मोदी उनके लिए बेस्ट है क्योंकि वो उन काफ़ी ज़्यादा तरक्की उनके दौर में की है इंडिया ने, तो मेरे ख्याल में वो हो सकता है दोबारा इलेक्शन जीत जाएँ।
सो गाइस, कैसी लगी आपको मेरी आज की वीडियो? उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। और पाकिस्तानी अवाम ने इतने पॉजिटिव आंसर्स दिए, सुनकर बड़ा अच्छा लगा। और आपको वीडियो देखकर भी उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा, जितना मुझे लगा उतना ही अच्छा लगा होगा। जितना अच्छा मुझे लगा कि उन्होंने एक तो पहले वो शौक हो गए कि जब मैंने पूछा कि अगर आपको एक दिन के लिए इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बना दी जाए, और एक लेडी तो कह रही थी कि अगर
भाई मुझे तो कहीं से भी पॉजिटिव आंसर्स तो नहीं मिले यार। कैसे आपको लगे कि पॉजिटिव आंसर्स हैं? मुझे तो नहीं लगे, एक, एक भी आंसर पॉजिटिव नहीं था भाई, एक भी। और ये जो सबसे आखिर वाले भाई साहब थे, ये बात कर रहे थे कि भाई जो यहाँ पे अल्पसंख्यक हैं उनको अधिकार नहीं मिल रहे, उनको सोच के काम नहीं किया जाता। अच्छा एक बात बताइए, जो यहाँ पर इतनी अच्छी सड़कें हो गई हैं, क्या उन पे अल्पसंख्यक नहीं चलते? क्या हिंदुओं के लिए अलग सड़क है और बाकी धर्मों के लोगों के लिए अलग सड़क है? जो बिजली यहाँ पे 24 घंटे मिलती है, क्या वो अल्पसंख्यकों को नहीं मिलते, वो मुसलमानों को नहीं मिलते, वो ईसाइयों को नहीं मिलते, वो सिखों को नहीं मिलते? या अलग अलग बिजली जाती है कि नहीं भाई हिंदुओं को सारी बिजली जाएगी उनको नहीं जाएगी? जो बिजनेस अपॉर्चुनिटीज हैं, जो लोन दिए जाते हैं कारोबार के लिए, जो स्किल डेवलपमेंट है, उसमें मुसलमान नहीं है, आपको आइडिया भी नहीं है।
गवर्नमेंट सबके लिए बराबर है। अब इतनी सारी योजनाएँ हैं, इतनी सारी, सबसे ज़्यादा वजीफ़े मुसलमानों को यहाँ पे मिलते हैं। क्या बात कर रहे हो आप? और यहाँ के मुसलमान आपका मुंह तोड़ जवाब देंगे। आप एक हज़ारों वीडियो पड़े हैं यूट्यूब पे जो भारत के मुसलमान हैं, जो यहाँ की सरकार के बारे में कह रहे हैं। आप जाइए उन वीडियोस को देखिए, तब आपको समझ में आएगा। बेसिकली आप लोग ना शुतुरमुर्ग बन गए हो, सच्चाई कुछ और है, लेकिन आप लोग ने सर ज़मीन में गाड़ दिया कि नहीं हमें वो नहीं देखना, हम हम जो जानते हैं वही बस जानना है। तो भाई नौकरियों में क्या मुसलमान नहीं, मुसलमानों को नौकरी नहीं दी जाती? क्या ईसाइयों को नौकरी नहीं दी जाती? क्या सिखों को नौकरी नहीं दी जाती? आपको आइडिया नहीं है, हमारे यहाँ ऐसी कोई ऐसा कोई भेदभाव नहीं है। और मैं तो चैलेंज करता हूं भाई, कोई साबित करके दिखा दे कितने मुसलमानों ने यहां से, आप मुझे बता दो, मुसलमान हो, ईसाई हो या सिख हो, कितने लोगों ने कहा है कि हम देश छोड़ देते हैं, हमारा ये देश रहने लायक नहीं है, हम जा रहे हैं। वो प्रोपेगेंडा वाले एक दो जो बड़े आमिर खान टाइप हैं उनको मत कहिएगा। आप बताइए, आम आदमी की बात करता हूं मैं, नहीं मिलेंगे आपको लोग, आपको लोग नहीं मिलेंगे। तो ये झूठ का प्रोपेगेंडा बंद कीजिए। एफ से जो होता है ना, ये सब इन्हीं लोगों की वजह से होता है। ये लोग गलत पोर्ट्रे करते हैं, झूठ बोलते हैं, और आपको लगता है कि अरे यार ये तो सिर्फ पाकिस्तान में, आपको आइडिया नहीं है कि ये वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुंचता है, आपको ज़रा भी आइडिया नहीं है। तो आप लोग कुलजमा अपने ही देश की मिट्टी पलीत कर रहे हो, अपने ही देश की छवि खराब कर रहे हो। तो सुधर जाओ भाइयों, सच बोलो सच, और अगर झूठ बोलना है तो उसके लिए सबूत लेकर आओ, बिना सबूत मत बात करो कि भारत में गुर्बत ज़्यादा है। <laughs> जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।